सो हे फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं ब्रंजन क्रिया क्या है ब्रंजक चूड के उपियोग रासायनिक नाम और सूत्र आज हम ये सब कुछ पढ़ने वाले हैं तो आप लोग वीडियो के लाट तक बने रहे हैं तो आपको ये कौश्चन बहुत ही आसान तरीके से स्बसे पहले जानते हैं रासायनिक नाम होता है केलसीयम क्या होता है कैलसीयम ओक्सी क्लोराइड ठीक है ये अरच इसकी क्रिया पढ़ते हैं तो देखिए क्रिया हो जाएगी ब्रंजक चूण से मुक्त क्लोरीन गैस क्या ब्रंजक चूण से मुक्त क्लोरीन गैस ब्रंजक चूण से क्लोरीन गैस मुक्त कैसे होती है सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए तो चलिए क्रिया के माध्यां से समझते हैं ठीक इंट्र Besch कर दोडनेक और यह थोड़ा अधिक मात्र में लेंगे क्या हमारी किरिया वह अच्छे से पराप्त हूँकर हम में गल्सम सल्फेट पराप्ताओव हम भी साथ हमें क्लोरीन गेस मिलगई झूजहीए था मिल गई अब पानी से स्वाइब करके नौजात ऑकसीजन नकालती है तो कि एलड्यों क्लोरीन का क्ल्रीज कहा देंग गया जलigkeit क्लोरीन के पर्म एकींडों किसे कराइं और साथ ही साथ हमें क्या प्रवाथ हो गई knouse क्या कर देती हैं रंगींब और रेया बदल देती ली अगया वदंब परोठ sell सबसे पहले करेंगे नवजात औक्सीजन चलिए लिखते हैं सबसे पहले लिखेंगे रंगीन पदार्थ क्या पूरा कुष्ण हो गया अब इसे एक बार हम और पढ़ लेते हैं तांकि हम अच्छे से याद हो जाए क्या लिखा हुआ है बरंज़क चूर से मुक्त क्लोरीन गयास पानी से सेयोग करके नौजात ओक्सिजन निकालती है और यह नौजात ओक्सिजन रंगीन पदार्थों को जो रंगीन पदार्थ होते हैं वाले उनको क्या घरती रंगे जोड़ेंगे जो जाशे के आप देख सकते हैं जो ब्रंजक चूड है उसके उपयोग हमारे लिखे हुए तो चलिए आप पड़ते हैं क्या है पहला उपयोग बस्तर उध्योग में, शूती एवं लीलेन के ब्रणजन लिये ठीक है और दूसरा हो जाएगा किसमें हो जाएगा उनको सुक्णरहिद बनाने में और चौता हो जाएगा जल को सुद्ध करने में जल को सुद्ध करने में और पांच मा अपना पॉइंट हो जाएगा रोगाडू नासक और आक्सीकारक के रूप में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना चैनल को सस्क्राइब कर लेना क्योंकि आपको इसी प्रकार से साइंस की वीडियो मिलने वाली है तो हम मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई